चलिए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं FB Talk के एक और नए एपिसोड को। और हाँ भाई, मुझे पता है कि बहुत दिन के बाद मैं आपको वीडियो दे रहा हूँ, लगभग चार महीना हो चुका है, चार महीना। थोड़ा भाई पर्सनल दिक्कत था, बहुत सारा उथल पुथल मच गया है मेरे लाइफ में, इसीलिए भाई इस तरीके का हाल है इस चैनल का और मेरा भी। तो क्या कर सकते हैं भाई, लाइफ के साथ आगे जाना पड़ेगा, लेकिन मैं फिर से कंटिन्यू करने की कोशिश कर रहा हूँ यूट्यूब पर। चलिए मैं आपको आज Indian Football रिलेटेड बहुत सारा अपडेट बता देता हूँ। कुछ रिजल्ट के ऊपर हम बात करेंगे, अभी फ़िलहाल क्या चल रहा है, नेक्स्ट क्या होने वाला है Indian Football में, उसके ऊपर चर्चा रहेगा। एक स्पेशल वीडियो आप लोग मान सकते हो Indian Football रिलेटेड फिर से। और नेक्स्ट मैं आपको कंटिन्यू अपडेट देता रहूँगा, ट्रांसफ़र अपडेट आपको मिलता ही रहेगा। और मैं इंस्टाग्राम पर भी भाई एक्टिवेट हो चुका हूँ, वहाँ पर जाकर भी आप लोग फॉलो करके चेकआउट कर सकते हो हर न्यूज़ को। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ Indian Football के कुछ मेजर रिजल्ट्स के बारे में, जो कि मैंने आपको कवर करके नहीं बताया था। अगर ISL की लास्ट सीजन देखा जाए तो पॉइंट टेबल में टॉप करके भाई जमशेदपुर एफसी ने लीग सील को हासिल किया था और वो पहुंच चुका है भाई एएफसी चैंपियन लीग खेलने के लिए नेक्स्ट सीजन ग्रुप स्टेज में खेलेगा। उसके बाद चैंपियन बना था भाई, इस दफा चैंपियन बना था हैदराबाद एफसी, जो कि नेक्स्ट AFC Cup का जो प्रिलिमिनरी राउंड होता है भाई वहाँ पर वो खेलने वाला है। इसके साथ साथ भाई जो नेक्स्ट टीम यहाँ पर एक दर्जा हासिल किया है वो है केरला ब्लास्टर एफसी। क्या शानदार उनका सीजन था भाई, रनर्स अप बना है, फाइनल में जाकर भाई उनको हार स्वीकार करना पड़ा है हैदराबाद एफसी के खिलाफ। और उसके बाद अगर मैं आई लीग की बात करूँ तो आई लीग में भाई ज़बरदस्त परफॉर्मेंस क्या है केरला के एक और टीम गोकुलम केरला एफसी ने। गोकुलम केरला एफसी ने भाई यहाँ पर जीत हासिल किया है आई लीग के इस सीजन में। रनर्स अप हुआ है यहाँ पर शायद मोहम्मडन एससी। मोहम्मडन एससी भी भाई बहुत ही अच्छा खेला था, जो मैच उन्होंने लास्ट टाइम खेला था एक दूसरे के विरुद्ध, बहुत ही घमासान मैच था, लेकिन जीत मिला है यहाँ पर गोकुलम केरला एफसी को। नेक्स्ट इसके बाद अगर मैं बात करूँ ISL के डेवलपमेंट जो लीग है भाई उसके बारे में, तो वहाँ पर बेंगलुरु एफसी ने भाई चैंपियनशिप को हासिल किया है। यहाँ पर भी भाई रनर्स अप था केरला ब्लास्टर एफसी और दोनों ही नेक्स्ट यूनाइटेड किंगडम में जाकर नेक्स्ट जनरेशन कप 2022 खेलने वाला है, ये दर्जा उनको मिल चुका है। और इसके साथ साथ भाई संतोष ट्रॉफी की अगर बात किया जाए तो भाई केरला ने भाई यहाँ पर जीत हासिल किया है। बंगाल यहाँ पर बना था रनर्स अप और जीत हासिल किया है केरला ने। तो केरला ने भाई धूम मचा के रखा है अभी Indian Football में। और इसके बाद अगर अभी फिलहाल की बात किया जाए तो एटीके मोहन बागान AFC Cup के ग्रुप स्टेज खेल रहा है, दो मैच उनका हो चुका है और पॉइंट टेबल में टॉप पोजीशन हासिल करके बैठा हुआ है क्योंकि उनका गोल डिफरेंस ज़्यादा है गोकुलम केरला एफसी से। पहला मैच हुआ था गोकुलम केरला एफसी के साथ और गोकुलम ने भाई बहुत ही तगड़ा तरीके से एटीके मोहन बागान को हराया था, लेकिन एटीके मोहन बागान ने अपने दूसरे मैच पे कमबैक किया है वसुंधरा किंग्स के खिलाफ लिस्टन इस मैच पे भाई हैट्रिक दागा था और बाद में आकर डेविड विलियम्स ने एक गोल लगाकर चार शून्य से जीत हासिल किया था। और इसके अलावा भाई मैं एक और बात बताना आपको भूल गया था कि मुंबई सिटी एफसी ने एफसी चैंपियन लीग में बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस किया था। इस दफ़ा इंडिया का पहला वो क्लब बन चुका है जो कि एएफसी चैंपियन लीग के ग्रुप स्टेज में एक मैच जीता है। उन्होंने भाई हिस्ट्री क्रिएट किया था और अच्छा खासा भाई उन्होंने पॉइंट हासिल करके पॉइंट टेबल जो है भाई उस ग्रुप का वहाँ पर उन्होंने सेकंड भी किया था। तो एक हाईएस्ट पोजीशन आप लोग कह सकते हो किसी भी इंडियन टीम के द्वारा। और अभी इस वक्त शायद इंडियन वुमेन लीग भी भाई चल रहा है, वहाँ पर भी अच्छा परफॉर्मेंस हमें दिख रहा है वुमेन्स के तरफ से, लेकिन A I F F, A I F F के तरफ से भाई बहुत सारा यहाँ पर दिक्कत हो रहा है वुमेन फुटबॉल को लेकर। धीरे धीरे उस पर भी शायद सुधार आएगा। तो ये सब कुछ अभी फ़िलहाल भाई हो चुका है और हो रहा है। नेक्स्ट चलिए हम बात कर लेते हैं कि क्या अभी चल रहा है पॉलिटिकली Indian Football के अंदर, क्योंकि बहुत सारा अपडेट हमें मिल रहा है कि फीफा इंडिया को बैन कर सकता है, उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको शायद ऑलरेडी पता होगा कि AIFF का प्रेसिडेंट प्रफुल्ल पटेल ऑलरेडी रिजाइन कर चुका है, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट तक जा चुका है। कोरोना के भाई बहाने में बहुत सारा चीज़ पॉलिटिकली यहाँ पर हो चुका है, बहुत दिन से भाई इलेक्शन नहीं हुआ है, इसीलिए भाई इस तरीके का स्टेप लिया गया है। लेकिन यहाँ पर दिक्कत है कि भाई यहाँ पर कोई भी गवर्निंग बॉडी फुटबॉल के अंदर नहीं आ सकता है, ऐसा फीफा का रूल्स है। तो फीफा और एएफसी दोनों ही आकर यहाँ पर थोड़ा विजिट करेगा कि क्या मामला चल रहा है Indian Football में, क्या इसको बैन किया जाए नहीं किया जाए। तो इस तरीके का कुछ अपडेट निकल के आया है, लेकिन मेरे हिसाब से भाई ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि Indian Football अभी ग्रो कर रहा है और फीफा इस तरीके का स्टेप नहीं लेगा, तो उतना डरने वाला बात नहीं है। और एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा जिसके अंडर भाई Indian Football काम करेगा और सुप्रीम कोर्ट को सौंपा जाएगा। सुप्रीम कोर्ट भी भाई यहाँ पर अपना दूर से नज़र रखने वाला है। और एक इलेक्शन फिर से होगा, नया भाई कैंडिडेट आएगा एज ए प्रेसिडेंट के लिए और प्रेसिडेंट सिलेक्ट हो सकता है। बाईचुंग भूटिया का नाम भाई यहाँ पर आ रहा है कि वो बन सकता है नेक्स्ट प्रेसिडेंट AIFF का। और मेरे हिसाब से भाई एक फुटबॉलर अगर होता है तो फुटबॉल का दर्द जो है भाई वो समझेगा और अच्छा अच्छा काम करेगा Indian Football के लिए। तो कुछ पॉलिटिकली इस तरीके का सिचुएशन है अभी, और आने वाले दिन में जब मुझे और कुछ नया पता चलेगा तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। और इसके बाद चलिए हम बात कर लेते हैं India National Football टीम के बारे में। तो India National Football टीम अभी भाई कोलकाता में अपना प्रिपेरेटरी कैंप लगाया हुआ है AFC Cup के क्वालिफाइंग राउंड खेलने के लिए, और टीम भी सिलेक्ट कर लिया है इगोर स्टिमैक ने, जहां पर आई लीग का खिलाड़ी बहुत ही ज़्यादा कम है। इसके बाद उनको क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है क्योंकि आई लीग का जो खिलाड़ी है भाई वो सभी अच्छा किया है, खास करके गोकुलम केरला एफसी के कुछ अच्छा अच्छा खिलाड़ी को चांस मिलना चाहिए था, लेकिन चांस नहीं दिया गया है, तो उसके लिए भाई बहुत सारा क्रिटिसिज्म चल रहा है। लेकिन इगोर स्टिमाक जो हेड कोच है भाई उनका जॉब अभी भाई खतरे में है, क्योंकि अगर AFC Cup के क्वालिफाइंग राउंड में इंडिया अच्छा नहीं कर पाता है तो अपना जॉब वो लूज़ कर देगा, उनको हटाया जाएगा हेड कोच के पद से। और मेरे हिसाब से एक अच्छा डिसीजन यहाँ पर AIFF द्वारा। और इंडिया नेक्स्ट कुछ फ्रेंडली मैच खेलने वाला है, जॉर्डन के साथ शायद एक मैच हो सकता है, जिम्बाब्वे के साथ होने वाला था लेकिन अब वो भाई कैंसिल हो चुका है, कुछ ख़राब सिचुएशन है जिम्बाब्वे में, इसीलिए उसको कैंसिल कर दिया गया है। और दो प्रैक्टिस मैच भी इन्होंने खेल लिया है इंडियन नेशनल टीम, एक शायद आई लीग के ऑल स्टार के साथ और दूसरा भाई एटीके मोहन बागान के साथ भी एक खेला था, और बंगाल स्टार के साथ भी भाई वो अभी शायद खेलने वाला है और कुछ मैच अभी क्लियर नहीं है, लेकिन खेल चुका है और अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है इंडियन फुटबॉल टीम का, लेकिन उतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हम लोग नहीं कह सकते हैं। और एक और अपडेट यहाँ पर मैं आपका जो क्वालिफाइंग राउंड है उसके बारे में बता देता हूँ कि वो चाइना में होने वाला था, लेकिन चाइना का सिचुएशन अभी बहुत ही ख़राब है, वहाँ पर लॉकडाउन चल रहा है, कोरोना का सिचुएशन बिल्कुल ही अच्छा नहीं है वहाँ पर, जिसके चलते भाई उन्होंने स्टेप डाउन कर दिया है इस चीज़ से। एक नया जगह पर शायद AFC Cup आपको देखने को मिलेगा, चाइना में नहीं होगा, ये बात एकदम ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है एएफसी ने। और इसके बाद चले हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सा अभी लीग इंडिया में होने वाला है। तो देखिए भाई, दो बड़ा लीग अभी आ रहा है हमारा, डुरंड कप और दूसरा है सुपर कप। दोनों में ही 20-20 टीम खेलने वाला है। ISL का क्लब खेलेगा ही खेलेगा इस दफ़ा डुरंड कप, इस तरीके का अपडेट हमारे पास आ चुका है, क्योंकि कुशल दास जो जनरल सेक्रेटरी है AIFF का, उन्होंने इसको मोहर लगा दिया है। तो यहाँ पर डुरंड कप और सुपर कप भाई इस दफ़ा होने वाला है 2022 में। 20-20 टीम आपको नज़र आएगा दोनों ही लीग में। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रैक्टिस मैच हमें देखने को मिल सकता है। शायद अगस्त के महीने से ही भाई हमारा सीज़न का स्टार्ट हो जाएगा अगस्त के महीने पे। और ट्रांसफ़र विंडो के बारे में मैं आपको नेक्स्ट अपडेट बता दूंगा नेक्स्ट FB Talk एपिसोड में। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।